प्रणाम, मेरा नाम varda narayan है। मैं आप सभी का पुनः स्वागत करती हूँ अपने इस चैनल पर। हम आ गए पुनः आप सभी के सामने फरवरी महीने का राशिफल लेकर। तो आइए शुरुआत करते हैं मेष राशि से। तो जितने भी मेरे साथ मेष राशि के जातक जुड़े हुए हैं और जितने भी प्रिय दर्शक नए मेरे साथ जुड़े हैं, मेरे पुराने और नए दोनों व्यूअर्स को बहुत बहुत welcome. मैं आप सभी को यही बता देना चाहती हूँ कि हम जो भी राशिफल लेते हैं वो चंद्र राशि के हिसाब से लेते हैं। That is आपके हॉरोस्कोप के हिसाब से जो आपकी राशि निकल कर आती है, जिसे हम चंद्र राशि कहते हैं, उसके हिसाब से हम आपका प्रेडिक्शन ले रहे हैं। कृपया इसको सनसाइन से कंफ्यूज मत कीजिएगा। तो आइए जानते हैं मेष राशि का क्या प्रेडिक्शन, क्या फलित निकल कर आता है फरवरी 2023 में। तो मेरे साथ बने रहिए। मेष राशि वालों के लिए मैं कहना चाहती हूँ कि ये महीना थोड़ा जितने भी मेष राशि के जातक हैं, अपनी पावर्स को, अपनी स्ट्रेंथ्स को, जितनी भी आपकी स्ट्रेंथ है, पावर है, अपनी फैमिली को, अपनों को प्रोटेक्ट करने में लगाएंगे। एज इन कुछ ना कुछ ऐसी कंडीशंस क्रिएट फैमिली में हो सकती हैं मेजरली, या दोस्ती यारी में हो सकती हैं मेजरली, जहाँ पे डिस्प्यूट्स, लड़ाई झगड़ा और कलह कलेश की कुछ कुछ मैं गुंजाइश देखती हूँ कि इस तरीके के बहुत उत्पात देखे जा रहे हैं फैमिली मैटर्स में खास करके। मेष राशि वाली जातक इसमें बुद्धिमत्ता का प्रयोग करें और ये तो योग ही दिख रहा है कि आप स्वयं से ही अपनी बुद्धि का प्रयोग करके ऐसा करेंगे, लेकिन फिर भी मैं आपको सजेशन दे देती हूँ कि जब लड़ाई झगड़े कलह कलेश का मौका आपको लग रहा है बना जा रहा है और इस तरीके का माहौल, इस तरीके का एनवायरनमेंट आपको घेरे हुए है, तो आपने गुस्सा करके, लड़ाई झगड़ा करके, चिल्ला कर या रोष प्रकट करके अपने परिवार का रक्षण नहीं करना है। आपने रादर अपने शस्त्रों को नीचे करके एक केज बना देना है। उन्हीं शस्त्रों से जिनसे हम लड़ाई करते हैं, चाहे हमारी वाक स्थान हो, चाहे हमारा रोष हो, चाहे हमारा क्रोध हो, तो उन्हीं को हम एक शील्ड बना लेते हैं। अपने स्ट्रेंथ को शील्ड बनाकर अपने परिवार के रक्षण के बारे में सोचें और चुपचाप उस एरिया से दूर हट जाएं। चाहे वो पारिवारिक कलेश हो, चाहे वो दोस्ती यारी में कलेश हो, कहीं पर भी हो, you have to try and be calm, क्योंकि ये कामनेस ही आपकी स्ट्रेंथ बनेंगे। वस्तुतः आप ऐसा करते दिखते नजर भी आते हैं इस महीने। तो इस महीने भले ही कलह कलेश बने हुए हैं, भले ही उत्पात शुरू हो गए हैं आसपास, लेकिन फिर भी आप शांति का आश्रय लेकर आसपास के एरिए में जितने भी आपको लग रहा है कि उद्यम मच रहा है, उत्पात हो रहे हैं, छोटी छोटी बातों पे कलह कलेश हो रहा है, या कहीं पे ऑफिस में बन नहीं पा रही हो, कुछ हो रहा है, आप शांति से अपनी हर इशू को रिजॉल्व करने की कोशिश करेंगे। अपने परिवार को प्रोटेक्ट करने में अपनी एनर्जी ज्यादा लगाइए, rather than getting yourself involved in certain conflicts। ठीक है, ऐसा करने मात्र से ही ये महीना आपका सुखद व्यतीत होता नजर आता है। मैं आपको ये भी बता देना चाहती हूँ कि खास करके ये मैरिड लाइफ में जैसे हम जॉइंट फैमिलीज में रहते हैं तो वहाँ पर ये नहीं है कि हस्बैंड वाइफ में कोई कलेश दिख रहा है, लेकिन ये ज़रूर दिख रहा है कि जॉइंट फैमिली में अपने भाई या भाई की पत्नी से ना बनना या इस प्रकार के कुछ छोटे मोटे फैमिली उत्पात नजर आते हैं। प्लीज इनको प्रेम पूर्वक रिजॉल्व कर लीजिए, वो हो भी जाएंगे। अगर हम ज़्यादा रोष में जाएंगे तो ये चीज़ें बिगड़ती नजर आती हैं, ठीक है। अब हम मैरिड अनमैरिड कपल्स पे आ जाते हैं। जैसा कि मैंने कहा कि छोटे मोटे स्ट्रेस आपकी लाइफ में इस महीने बनने उत्पन्न हो जाएंगे, बने रहेंगे, जिसकी वजह से थोड़ा सा इरिटेटेड फील करेंगे। लेकिन कृपया अपने पार्टनर के साथ कम्युनिकेशन करके उनके साथ से ईज आउट होने की कोशिश करनी है, ना कि इरिटेट होने की कोशिश करनी है। तो इरिटेट नहीं होना है, अपने आप को ईज आउट करना है, काम करना है, उनके साथ से आपको अच्छा लगना चाहिए। तो आप उनसे बातें कीजिए, फील रिलैक्स्ड, छोटी मोटे सैर सपाटे पे चले जाइए, भले ही आपको बाहर एक चक्कर काट के ही क्यों ना आना पड़े, and you will feel much much better. अब आ जाते हैं हम बिजनेस और जॉब में। तो जॉब और बिजनेस एरिया में मैं ये देखती हूँ कि बहुत ज़्यादा धन वृद्धि योग नहीं है, कोई इतना पद प्रतिष्ठा मिला ऐसा भी योग नहीं बना हुआ है। जैसा चल रहा था वैसे ये रादर थोड़े बहुत प्रॉब्लम्स क्रिएटेड ज़रूर नज़र आते हैं कि छोटे मोटे इश्यूज क्रिएट हुए हुए हैं, छोटी मोटी प्रॉब्लम्स क्रिएटेड हैं आसपास, वो ज़रूर हम देखते हैं, जिसके कारणवश आपको लग सकता है कि जितना सक्सेस मिलना चाहिए था उतना हमको नहीं मिल रहा है, ठीक है। तो एक ही महीने की बात है और फरवरी में तो वैसे भी सबसे ज़्यादा कम दिन होते हैं। थोड़ा सा धैर्य धारण करें, अपने पुण्यों को और उपार्जित करें और आराधना महादेव की बढ़ा दें, जिससे कि आने वाले महीनों में आपको प्रॉफिट हो। सिर्फ कुछ ही दिनों की बात है, उसके बाद ही प्रिडिक्शन बदल जाएगा। ये ऐसा नहीं है कि हमेशा के लिए ऐसा ही प्रिडिक्शन हो गया, इसलिए अपने धैर्य को धारण करें, ठीक है। अब हम आ जाते हैं स्टडीज पे, जो बच्चों की स्टडीज है। तो बच्चों की स्टडीज में हम देखते हैं कि उनका भी दिमाग जो है फोकस्ड नहीं है, उनका मन कर रहा है कि घूमने फिरने चले जाएं, उनका मन कर रहा है मैं खेल के आ जाऊं। तो स्टूडेंट्स के लिए मैं ये कहना चाहती हूँ कि विद्या ही आपका अर्थ है, तो कृपया अपने आप को फोकस रखें अपनी विद्या में, अपनी विद्या में अपने आप को पूर्ण रूप से अपनी निष्ठा को फिक्स रखें कि मुझे ये पढ़ना है, उसके बाद आप खेलने कूदने की बात करें। तो माता पिता का यहाँ एक रोल आ जाता है कि अपने बच्चों को थोड़ा सा फोकस्ड रखें, खेले कूदे भी और पढ़ाई भी पूरी करें, जिससे कि उनको डिजायर्ड रिजल्ट्स मिल सके। रोगों की बात करें तो रोग आपको पेट में पानी की कमी होने से, सूखा होने से, जैसे सूख जाता है, कोई भूमि सूख जाए तो किस तरीके से ड्राइनेस आ जाती है, तो ड्राइनेस से, पानी की कमी से आपको थोड़े से उदर रोग होते नजर आते हैं, पेट में दर्द हो गया, डाइजेशन प्रॉब्लम्स हो गई। तो उसके लिए आप प्रिकॉशंस लीजिए, उस तरीके का घर का हेल्दी फूड खाइए, थोड़ा सा अपना एक्सरसाइज, योग, प्राणायाम आप कर सकते हैं, और पानी की मात्रा पेट में अच्छी बनाए रखिए, जिससे कि ये जो प्रॉब्लम है ये खत्म हो जाए। तो प्रॉब्लम पता चल गई, उससे कोई घबराने वाली बात नहीं है, हम उसका सोल्यूशन पहले से ही लेके चलेंगे और अपने आप को इस विपत्ति से बाहर कर लेंगे, ठीक है। आ जाइए अब हम बात करते हैं लकी कलर के बारे में। तो लकी कलर निस्संदेह रूप से निकल कर आ रहा है आप लोगों के लिए येलो एंड रेड।
आप इन दोनों कलर के पदार्थ बनाकर प्रभु को भोग लगा सकते हैं, स्वयं खा सकते हैं। इन कलर्स के कपड़े खरीद के प्रभु को पहना सकते हैं, क्योंकि उससे बड़ा इन कलर्स को, इन रंगों को चरितार्थ करने का और कोई बड़ा उपाय वस्तुतः नहीं होता। अपने लिए भी कोई कपड़ा खरीदना चाहते हैं उस कलर का को खरीदिए, प्रभु को अर्पित करके फिर उसको धारण कर लीजिए। ठीक, इस कलर के पुष्प वस्तुतः आप खरीद के प्रभु को चढ़ा सकते हो, फिर अपने एरिया में जो आपको ऑफिस का एरिया है, घर का एरिया, वहां पे वास में लगा सकते हैं। तो इससे आपकी जिंदगी में और बहुत सारे रंग भरते नजर आते हैं। ये जब आप प्रभु को अर्पित करके लकी कलर को उपयोग में लाते हैं तो वो जो लकी होता है वो सिर्फ लकी कलर नहीं होता, वो मोस्ट लकी कलर बन जाता है। ठीक है, तो आशा है आपका ये महीना सतर्क रह के जो मैंने आपको बताया उन सजेशंस को अपने मस्तिष्क में रखकर बहुत बुद्धिमानी के साथ, सतर्कता के साथ और पॉजिटिव अप्रोच के साथ व्यतीत होगा। आप शांत रहेंगे और अपनी शांति से औरों के उपद्रवों को भी शांत करते हुए इस महीने को बहुत सुंदर व्यतीत करें। धन्यवाद।